एक और छोटी सी कहानी जानकारी, श्रीमद् भगवद गीता अध्याय दूसरा और श्लोक नंबर इकहत्तर, भगवान श्री कृष्ण क्या बहुत बड़ी बात कह रहे हैं, इसे जरा समझिए। विहाय कामान्यः सर्वान् पुमांश्चरति निस्पृह निर्ममो निरहंकार स शांति मधिगच्छति। विहाय कामान्यः सर्वान्, आज के समय में जिसे भी देखो वह शांति की तलाश में है। मन अशांत, कहीं ना कहीं अशांति मन में सबके है। क्यों ना हो, क्यों? कारण क्या है अशांति की? क्योंकि हम अपनी कामनाओं का त्याग नहीं कर रहे हैं, ममता और अहंकार का त्याग नहीं कर रहे हैं, निस्पृह होकर के कार्य नहीं कर रहे हैं। वही तो भगवान ने कहा, विहाय कामान्य सर्वान, छोड़ दो किसको? कामनाओं को। कामनाओं को, जो भौतिक इच्छाएं हैं, काम है, उसका त्याग कर दो। और पुमांस चरति निस्पृह, और निस्पृह होकर के अपने कार्य में लग जाओ। निर्ममो, ममता से रहित होकर, निरहंकार, अहंकार से रहित होकर, स शांति मधिगच्छति, वही शांति को प्राप्त करेगा। अब आज के परिवेश में जरा देखिए, काम तो हम बहुत सारा कर रहे हैं, धन अर्जन करने के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत प्रयत्नों के बावजूद सफलता नहीं मिल रही है। अब इस श्लोक को जरा वहां पर बिठा करके देखिए, वहां भी ये श्लोक बैठ रहा है। हम कार्य प्रारंभ करने से पूर्व भी कार्य भी कौन करने जाते हैं? जिसके परिणाम को हम पहले ही जान लेते हैं। यानी हमको हमारे मन में यह हो जाता है कि इसका ये परिणाम निकलने वाला है, ये फल प्राप्त होने वाला है, और तब हम कार्य करने की तरफ बढ़ते हैं। और फलस्वरूप हमें सफलता प्राप्त नहीं होती, क्योंकि हमारा ध्यान काम पर नहीं, परिणाम पर रहता है। और भगवान कृष्ण ने कहा, क्या कहा? अगर सफलता या शांति चाहिए तो विहाय कामान्य सर्वान, अपनी कामनाओं का पहले त्याग कर दो। पुमांस चरत निस्पृह, निस्पृह, वो पुरुष निस्पृह होकर के ना अच्छा बुरा बस कर्म करे, अपने कर्म की तरफ लग जाए। निर्ममो निरहंकार स शांति मधिगच्छति, उसे सफलता अवश्य प्राप्त होगी।